अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आइए आज हम बहुत ही मज़ेदार kheer बनाते हैं। ये देखिए इंग्रेडिएंट लिस्ट मैंने आपको पहले ही दे दी है। सबसे पहले एक पॉट में छः कप सिक्स कप्स ऑफ मिल्क जो है वो मैंने गर्म होने के लिए रख दिया। ये one by four cup of rice हैं जिनको मैंने अच्छे तरीके से धो के ओवरनाइट सोक कर दिया, यानी कि रात को भिगो दिया था। One by four cup of चावल जो हैं उनको, और ये वाला कप मैंने यूज़ किया वन बाय फोर कप। देख लें इतने से चावल लिए हैं मैंने, और ये मैंने आपको नॉर्मल जो घर में कप यूज़ होता है उसके हिसाब से आपको बता रही हूँ। दूध भी मैंने इसी कप से सिक्स कप दूध जो है वो मैयर करके इस पॉट में डाल लिया। अब अच्छे तरीके से दूध गर्म हो चुका है, इसलिए मैं बीच में ये जो चावल थे मेरे पास वन बाय फोर कप जो कि मैंने रात को ही भिगो दिए थे वो इसमें मैं ये देखिए शामिल कर रही हूँ। पानी नहीं डाला, सिर्फ और सिर्फ जो rice थे वो मैंने बीच में शामिल किए हैं। अच्छी तरह हिला के अब ये देखिए मेरे पास दो इलायचियाँ हैं, मैंने वो इसमें शामिल कर दी हैं। आपकी अपनी पसंद है, चाहें तो आप ज़्यादा इलायची भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन दो इलायचियों से बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है बीच में। ज़्यादा डालने की आ, मेरे हिसाब से दो बहुत मुनासिब हैं, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए जी, दूध को उबलते पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो चावल हैं वो भी अच्छे तरीके से अंदर ही इसी के अंदर पक के जो हैं वो टूट चुके हैं और बाकायदा kheer वाली जो शक्ल है वो वाज़ेह होनी शुरू हो गई है। दूध जो है वो काफ़ी हद तक श्रिंक हो चुका है। अब इस स्टेज के ऊपर ये देखिए मैं हाफ़ कप चीनी जो है वो बीच में डाल रही हूँ। हमारे यहाँ पे जो दूध है आ, वो आपको पता है कि मैं जो ये vlogs बनाती हूँ मैं अमेरिका में रहती हूँ। हमारे यहाँ ये जो फुल क्रीम दूध है ये कुछ meetha होता है, इसलिए मैं इसमें अभी थोड़ी चीनी डाल रही हूँ पहले और फिर बाद में पूरी करूँगी टेस्ट करने के बाद। अगर ज़रूरत होगी तो फिर मैं और डालूँगी, वरना शायद कि इतनी ही बहुत काफ़ी हो मेरे लिए। ये जो साइडों पे लगा हुआ है ये सारा मैं इस तरह स्क्रैप करके ये भी अंदर डाल देती हूँ, क्योंकि ये बिल्कुल जिसको कहते हैं ना खोया, ये वो चीज़ बन जाती है। ये भी मैं बीच में उतार के साइडों से बीच में शामिल करती। चीनी घुल गई है। अब ये देखिए ये मेरे पास एक डब्बा इवेपोरेटेड मिल्क का है, मैं ये इसमें शामिल करने लगी हूँ। आपके पास अगर खोया है तो आप खोया शामिल कर दें। मैं ये एक कैन फुल जो है वो इवेपोरेटेड मिल्क जो है वो बीच में शामिल करने लगी हूँ। बस अब इसको तकरीबन पाँच मिनट में और पकाऊंगी और kheer तैयार हो जाएगी। ये देखिए मैंने इसके अंदर डाल दिया इवेपोरेटेड मिल्क और ये देखिए बस अब मैं इसको अच्छे तरीके से हिला लूँगी।
अब चूँकि दूध गाढ़ा हो चुका हुआ है और चीनी भी हमने शामिल कर दी हुई है, इसलिए अब इसको हिलाना नहीं छोड़ना, क्योंकि हो सकता है अगर हम हिलाना छोड़ दें तो ऐन मुमकिन है कि ये नीचे लग जाए। इसलिए अब बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि दूध जो है वो नीचे ना लगे। और इस स्टेज के ऊपर आपके पास जो बादाम पिस्ता हैं आप वो बीच में शामिल कर दें। मैंने बादाम और पिस्तों का पाउडर बना लिया है अच्छी तरह इनको ग्राइंड करके, और ये मैंने बीच में शामिल कर दिया है। आपकी अपनी चॉइस है, आप चाहें तो जिनको कहते हैं फांके काट के, काशें काट के, जो भी है आप जैसा चाहते हैं आप वैसा शामिल कर दें। आ, मेरे बच्चों को ज़रा ज़्यादा पसंद नहीं है कि मुंह में आए, तो इस वजह से मैं इस तरह से उनको पीस के मैंने शामिल कर दिया है। ये देखिए दूध मज़ीद गाढ़ा हो रहा है और अब मैं इसके अंदर ये थोड़ी सी किशमिश थी, मैं ये भी बीच में शामिल करने लगी हूँ। आपको जो जो ड्राई फ्रूट पसंद है आप वो वो बीच में शामिल कर लें। और ये देखिए अब मैं बस इसको हिला रही हूँ साथ साथ। कंसिस्टेंसी आप देख लें, अच्छी खासी गाढ़ी हो गई है, मज़ीद ये गाढ़ी हो रही है। ये देखिए ये इस तरह की अच्छी काफ़ी ज़्यादा ये गाढ़ी हो गई है। अब इस स्टेज के ऊपर आपने जो इसकी कोई चीनी वगैरह है, क्योंकि ये देखिए ये अच्छी गाढ़ी हो गई है, थोड़ी सी इसमें मैंने ये भी देखना है कि जब ये ठंडी होगी तो ये मज़ीद गाढ़ी हो जाएगी। इस वजह से मेरे मुताबिक इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है। आप इसमें चीनी वगैरह भी चेक कर लें, अगर आपको लग रहा है तो आप थोड़ी सी चीनी और ऐड कर लें। मैंने चेक कर लिया है, चीनी भी बिल्कुल ठीक है, इसमें हर चीज़ इस वक्त जो है वो परफेक्ट है। तो अब ये देखिए बस ये लास्ट स्टर करके तो अब मैं इसको डिश आउट करने लगी हूँ। कंडेंस मिल्क और चीनी शामिल करने के बाद मैंने इसको तकरीबन सात मिनट मज़ीद पकाया है। और ये देखिए इसका कलर भी देखिए और जो खुशबू फैली हुई है वो मैं बता नहीं सकती आपको। तो अब मैं इसको डिश आउट करने लगी हूँ। ये देखिए जनाब kheer हमारी तैयार है। हमने इसको डिश आउट कर दिया, साथ में जो हमने जैसा चाहते थे हमने इसको वैसा ही डेकोरेट भी कर दिया। हमारे पास वरक मौजूद थे चांदी के, लिहाजा हमने इसके ऊपर लगा भी दिए। अगर आप जैसा चाहें इसको आप इसको वैसा ही डेकोरेट कर लें। और ये देखिए इस वक्त बिल्कुल ये सर्विंग के लिए रेडी है। और ये थी जी हमारी आज की recipe. आप भी इसे आजमाइएगा ज़रूर, इंशाअल्लाह ताला सब घर वालों को बेहद पसंद आएगी। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, सुपुर्द मौला।